गुड गोवनर के महतोफ़न बाद होती है इफेक्टिव डिलिवरी अब जंधन एकॉंट की यहां चर्चा हो रही है हमारे माने विपक्ष नेताजी ने भोपाल के अच्छे उधान दिये मैं गुलाम नभी जी का बहुत आभारी हूँ कि जो एक विपक्ष ने करना चाहिए वैसा सटिक काम उन्होंने किया बोपाल जिले में किस गाउं में कौन जिंदन एकॉंट से रह गया है और उसका रेकॉर्डिंग तक करके ले आए होना यही चाहिए तभी एक्जिकुटू एकॉंटेबल बनेगी और इस सदन के सदस्यों का यही काम होता है यह मुद्दा मेरी सरकार तेरी सरकार नहीं होता है और मैं मानता हूँ एक सभी दीशा का ये प्रयास है उसमें कथ्य क्या है वो तो कल अरुण जी ने कह दिया मैं कथ्य के चर्चा निकले मैं इस प्रयास का अच्छा मानता हूँ क्योंकि कभी कभार नीचे से व्रबस्ता से खबार आज गया के और मान लेते हैं लेकिन विक्त सजाग रहा देखां और कितनी मेहनत की था सथ्प्ता में इतनी मेहनत की होती तो जन्दम का मुझे करना की लेकिन थी पर प्रया अच्छा किया आपने माइक्रोस्कोब लेकर के देखा मोधी कह रहा है जंदन हो यार कहीं तो होगा कोई कॉने में लेकिन साथ आप इतने साथ माइक्रोस्कोब रहें अगर बाइनो कुलर से भी देखकर के काम किया होता तो आगे महनत करने का मेरे जिन्में आपने माइक्रोस्कोब लेकर के घुम रहा हुआ अच्छा होता जब सत्ता में थे बाइनो कुलर से भी देखकर के काम को निपका रहे करने का प्रयास किया होता और इसलिए मेरा कहने का ताक्व यही है कि हम इफेक्टिव डिलिवरी पर बाल थे वरना कभी जो लास माइल डिलिवरी हमारी हाँ तर जो जो लो सरकार में नहीं को मालूम है हमें हमें उसमें जितना ही हम पुर्शार करें करना चाहिए हमारे सितराम जी ने एक विशेट छोड़ा था उन्होंने कहा था कि कि टारगेटेड सबसीडी के नाम पर आप सबसीडी कम कर रहे हैं वैसे वो उनके नेचर का विशेट नहीं है लेकि क्यों बोल दिया मुझे सफ़र नहीं आता है क्योंकि लेकि हो सकता है पुलिटिक्स में कुछ जीजे करने भी पड़ती है मैं गुदान देना चाहता हूँ चंडिगट शहर का चंडिगट शहर में ज्यादा तर घरों में बिजली हैं ज्यादा तर घरों में गैस कनेक्शन हैं उसके बावजुद भी चंडिगट में तीस लाख लीटर केरोसिन जाता था जबकि उनका को उपयोक उनको नहीं था कुछ परिवार थे जिनके पास गैस नहीं था साध उनको उपयोक होगा तीस लाख लीटर केरोसिन हम नकी सोगा है ज़र हम जाम युद्णा को आलागू करेऊ सर्वे किया आधार का उपयोक किया गैस कनेक्शन का डाटा ये रख्या किया, कुछ परिवार रह गए जिनके पास गैस कनेक्शन नहीं था, तो हमने एक अभियान चलाया है, आने बाले कुछ बिनों वसाइद पुरा हो जाएदा, लेकिन इसका परणाम ये हुआ, कि टीस लाख लिटर टेरो से इंजोकी जाता था, और धन्ना सेठों के द्वारा बाजार में चला जाता था, मुडिक पतियों के पास चला जाता था, ये पुझी पती लोग उसका ब्लैक मार्केटिंग करते थे, डीजल में मिक्स करते थे, एन्वार्मेंट को बरबात करते थ ये टारगेटेट सबसीडी का परिणाम ये है, ये जो धन्ना सेठ या पुझी पती के लोगों के हाथ में 30 लाख लिटर करूशी जाता था, बहुत तो बंद हो गया, बाकी भी अब बंद हो जाएगा, और इसके पारण देश की करोड़ों रुपिये की सबसीडी बचेगी देश की करोड़ों रुपिये की सबसीडी बचेगी, तीसरा देश को इंपोर्ट करने में भी राहत मिं जाएगी, कहने का हमारा तात्म ये है, कि हम जो टेकनोलोजी के माध्यम से इस काम को जो हम कर रहे हैं, इस काम के सबंग मैं सबसीडी सही व्यक्ति को मिले, नियम में जो टनी मिलनी चाहिए उतनी मिले, समय पर मिले, उस दिशा में हमारा एक प्रयास है, ये रुपिये बचाने का खेल नहीं है, एक व्यवस्ता में ट्रांसपरंसिल आना नहीं, लिकेजिज बंद करने की, दलानों को निकालने का एक उत्तम प्रकार का प्रयास है, उसमें भी कुछ कमिया है, तो ठीक कर लिए और आप लोगों का उसमें सहयोग मिलेगा, कहीं से को जानकारी मिलेगी, तो उसको ठीक करने में सुविदा बढ़ेगी, तो मैं दिमत्रत देता हूं सबको, कि ऐसी कोई बाद ध्यान में आए, तो जुरूर सरकार के ध्यान में ताकि हम इसको कर पाएं